अब हम लोग आगे के मल्टीप्लाई को सीखते हैं। अभी तक हम लोग कैसा मल्टीप्लाई सीख रखे हैं ना, तो हमारा नंबर या तो सौ के नज़दीक का होता था, या फिर क्या होता था, हज़ार के नज़दीक का था, या फिर दस हज़ार के नज़दीक का था, या फिर लाख के नज़दीक का था। इस टाइप के नंबर को हम लोग या तो इससे ज़्यादा या फिर इससे कम, मतलब सौ के नज़दीक का या फिर हज़ार के नज़दीक का, इन ऐसे नंबर को हम लोग अभी तक सीख रखे हैं। अब क्या है ना, हम लोग ऐसे नंबर सीखते हैं जैसे दो सौ के नज़दीक का हो, या फिर तीन सौ के नज़दीक का हो, चार सौ के नज़दीक का हो, पाँच सौ के नज़दीक का हो, इसी तरीके से तरीके का रहे, इन सब के नज़दीक का हो, छः सौ के नज़दीक का हो, सात सौ के नज़दीक का हो, आठ सौ, मतलब इन सब के नज़दीक का हो। मतलब ये है कि दो सौ से या तो कुछ ज़्यादा रहेगा या तो कुछ कम रहेगा। ऐसे नंबर के मल्टीप्लाई को हम लोग अब सीखते हैं। आप लोग सबसे पहले तो पीछे जितने भी पार्ट बताया गया उन सबको अगर अच्छे अच्छी तरीके से समझ लिए हो ना तो बिल्कुल ही आसानी से हो जाएगा। सेम वही कॉन्सेप्ट चलेंगे, बस एक एक्स्ट्रा काम इसमें बढ़ जाता है। तो जैसे हम एग्जाम्पल एक लेते हैं, <clears throat> एक एग्जाम्पल लेते हैं कि एक सौ चौरानवे और एक सौ इक्यानवे, इस दोनों को मल्टीप्लाई करना, देखते हैं क्या वैसे कर पाते हैं या नहीं। सबसे पहले क्या है ना, बेस ढूंढना है। बेस क्या है ना, ये किसके नजदीक का जा रहा है, तो ये तो दोनों नंबर 200 के नजदीक का है ना, तो हम क्या कहेंगे कि बेस क्या है 200, ये ढूंढना जरूरी है, बेस ढूंढना जरूरी है। बेस मिल जाएगा तो हमारा काम बिल्कुल आसान होगा। अब फिर वही काम करते हैं, ये 200 से कितना कम है, तो 200 से ये 6 कम है और 200 से ये 9 कम है। सेम काम वैसे ही चलेगा, माइनस छः और माइनस नौ मल्टीप्लाई होके क्या मिल जाएगा, तो माइनस माइनस तो प्लस बन जाता है, ये हो गया नौ और छः मल्टीप्लाई होके हो गया चौवन। अब सेम वही काम है, या तो एक सौ चौरानवे में नौ माइनस करना है या फिर एक सौ इक्यानवे में छः माइनस करना है। एक सौ चौरानवे में अगर नौ माइनस कर लेते हैं तो क्या मिल जाएगा, एक सौ पचासी। अब एक्स्ट्रा काम क्या है ना, <clears throat> पहले तो ये चौवन बेस में हमारे दो जीरो है ना, यहाँ पर दो डिजिट आ ही चुका है तो ये चौवन आ गया। अब एक्स्ट्रा काम ये है, यहाँ पर जो नंबर आएगा हमारा बेस अगर 200 होगा तो इसमें 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, अगर हमारा बेस 300 होगा तो इसमें 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारा बेस अगर 400 होगा तो इसमें 4 से मल्टीप्लाई करना और यहाँ पे उठा के रख देना है। मतलब हमारा बेस 200 है तो इसमें 2 से मल्टीप्लाई कर लेते, जो आएगा वही नंबर यहाँ पर पुट कर देंगे। तो इसको हम लोग 2 से मल्टीप्लाई करो तो बिल्कुल आसान है, पाँच गुना दो दस हो गया, आठ गुना दो सोलह, एक सत्रह और ये हो गया तीन, तीन सौ सत्तर। तो हम लोग यहाँ पे उठा के रख देते तीन सौ सत्तर और चौवन, ये मल्टीप्लाई होके आ गया। अब यहाँ पे एक सौ पचासी और दो को मल्टीप्लाई अगर हम लोग चाहे ना तो मुजबानी भी कर सकते हैं। क्या करना है ना, एक बार दो को एक से मल्टीप्लाई करना है, यहाँ पे एक का मतलब सौ से, आठ का मतलब अस्सी से और पांच का मतलब पांच से ही। मतलब एक बार दो का मल्टीप्लाई दो एक सौ से, दो का मल्टीप्लाई एक बार अस्सी से और दो का मल्टीप्लाई एक बार करेंगे पांच से। मतलब एक सौ गुना दो दो सौ, अस्सी गुना दो साठ, एक सौ अस्सी, एक सौ साठ हो गया, पांच गुना दो दस, तो कितना हो गया, सॉरी <clears throat> क्या ना, एक, फिर से बताते एक बार, एक को, सॉरी, सौ को एक बार दो से गुना किए तो दो सौ हो गया। अस्सी को एक बार दो से गुना करें तो एक सौ साठ हो गया ना, तो दो सौ एक सौ साठ हो गया तीन सौ साठ, और पांच गुना दो दस, तीन सौ साठ और दस तीन सौ सत्तर। ये हमारा मल्टीप्लाई, चाहे तो ऐसे भी कर सकते हैं, प्रैक्टिस पे ये हमारा काम हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग एक एग्जाम्पल करके देखते हैं, दो सौ अंठानवे और दो सौ नवासी को मल्टीप्लाई करते देखते हैं क्या है। अब बेस ढूंढना है, सबसे पहले बेस क्या है तो तीन सौ के नजदीक का जा रहा है, बस ये पहले रख लेते हैं। तीन सौ से कितना कम है, दो कम है, तीन सौ से कितना कम है तो ग्यारह कम है। वही काम करते हैं, माइनस दो माइनस ग्यारह ग्यारह मल्टीप्लाई होके आ गया बाईस। हमारे बेस में दो जीरो है तो यहाँ तो दो डिजिट होना चाहिए, दो डिजिट है हमारे पास तो ये बाईस हम लोग सबसे पहले रख लेते हैं। फिर दो सौ अंठानवे में हम लोग क्या करते हैं, ग्यारह माइनस कर लेते हैं तो क्या मिल जाएगा ये दो सौ सतासी। अब जैसे ही आया ना, बेस हमारा तीन सौ है तो इसमें क्या करना है, तीन से मल्टीप्लाई करना है। तो तीन से मल्टीप्लाई करके हम लोग रख लेते हैं, सत्य इक्कीस का एक बाकी दो, आठ तीन चौबीस, चौबीस दो हो गया छब्बीस, सत्य इक्कीस का एक बाकी दो, आठ तीन चौबीस, चौबीस दो हो गया छब्बीस, छब्बीस का छः बाकी दो, तीन गुना दो छः दो हो गया आठ। ये क्या यहाँ पे उठा के रख देते हैं, आठ सौ इकसठ मल्टीप्लाई होके रख आ गया। बिल्कुल ही आसानी से हमारा काम हो जाएगा। तो अब एक और एग्जाम्पल करते हैं। अगर हम लोग तीन सौ अट्ठासी और तीन सौ तिरानवे को माइनस कर, मल्टीप्लाई करते देखते हैं क्या मिलता है। अब चार सौ के नज़दीक का है ना, ये चार सौ के नज़दीक का, यहाँ चार सौ लिख लेते हैं या फिर माइंड में भी रख सकते हैं। चार सौ से कितना कम है, बारह कम है। चार सौ से कितना कम है तो सात कम है। अब माइनस बारह और माइनस सात मल्टीप्लाई होकर क्या मिल जाएगा तो चौरासी। हमारे बेस में दो जीरो है तो यहाँ हमारे पास दो डिजिट मिल ही चुका है। फिर तीन सौ अट्ठासी में हम लोग सात माइनस कर लेते हैं तो तीन सौ अट्ठासी में सात माइनस करेंगे क्या मिल जाएगा तीन सौ इक्यासी। हमारा बेस चार सौ है तो इसमें मल्टीप्लाई कर लेते हैं चार से तो क्या मिल जाएगा चार आठ चौके बत्तीस का दो बाकी तीन, चार तिया बारह तीन पंद्रह, बस इसे उठा के पंद्रह सौ चौबीस हो यहाँ पर आ गया। बिल्कुल आसानी से सेकेंड में मल्टीप्लाई हो जाएगा। फिर एक और एग्जाम्पल आप लोग कर सकते हैं, चार सौ इक्यानवे। आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं कि कितने टाइम में बनता है, जितना प्रैक्टिस आप लोग करेंगे उतना जल्दी बनेगा। अब इसको देखते हैं चार सौ इक्यानवे और मल्टीप्लाई करते हैं चार सौ अंठानवे से। अब ये किसके नज़दीक का है तो दोनों नंबर पाँच सौ के नज़दीक का है, बेस हमारा पाँच सौ हो गया। पाँच सौ से ये नौ कम है, पाँच सौ से ये दो कम है, माइनस नौ और माइनस दो मल्टीप्लाई हो गया अट्ठारह। हमारे बेस में दो डिजिट है, यहाँ भी दो डिजिट है, अट्ठारह का अट्ठारह आ गया। फिर चार सौ इक्यानवे में दो माइनस कर लेते हैं तो क्या मिल जाएगा चार सौ नवासी। अब एक्स्ट्रा काम क्या है, हमारा बेस पाँच सौ है तो हम लोग इसमें पाँच से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो क्या मिल जाएगा नौ पच्चीस पैंतालीस का पाँच बाकी चार, आठ पे चालीस, चार चौवालीस का चार बाकी चार, पाँच चौके बीस और चार चौबीस। बस यही उठा के रख देना है, चौबीस पैंतालीस और अट्ठारह, यही हमारा हो गया मल्टीप्लाई। कितना आसान हो गया। अब और एग्जाम्पल देखते हैं। जितना ज़्यादा हम लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा हमें ये रूल्स याद रहेगा। अगर हम ये मल्टीप्लाई करने को कहें पाँच सौ संतानवे और पाँच सौ इक्यानवे को अगर मल्टीप्लाई करने को कहा जाए तब क्या होगा। अब दोनों नंबर किसके नज़दीक का है तो छः सौ के नज़दीक का है, मतलब हमारा बेस छः सौ हो गया। अब छः सौ से कितना कम है, तीन कम है, ये 600 से 9 कम है, माइनस तीन और माइनस नौ मल्टीप्लाई होके आ गया सत्ताईस, बेस में दो जीरो है तो हमारा यहाँ पे सत्ताईस दो डिजिट है ही। फिर नौ सौ संतानवे में, सॉरी पाँच सौ संतानवे में हम लोग क्या करते हैं ना, नौ से सॉरी माइनस नौ कर लेते हैं तो क्या मिल जाएगा, माइनस नौ करते हैं तो पाँच सौ अट्ठासी। अब हमारा बेस है 600, मतलब इसमें मल्टीप्लाई कर लेते हैं 6 से, तो क्या मिल जाएगा, आठ छः अड़तालीस का आठ, बाकी चार अड़तालीस और चार बावन का दो, बाकी पाँच तीस और पाँच पैंतीस। बस यही नंबर उठ के यहाँ पे आ जाएगा पैंतीस अट्ठाईस और सत्ताईस मल्टीप्लाई हो, कितना आसानी से हुए जा रहा है। फिर और एग्जाम्पल करना चाहे, अगर 207 और मल्टीप्लाई करते हैं 213 को, देखते हैं क्या मिलता है। अब फिर से अगर देखें तो 200 के नज़दीक का है ना, दोनों नंबर 200 के नज़दीक का है, तो यहाँ बेस हमारा हो गया 200, 200 से कितना ज़्यादा, 7 ज़्यादा, 200 से ये 13 ज़्यादा, प्लस 13 लिख लेते हैं, प्लस 13 और प्लस 7 मल्टीप्लाई होके क्या मिल जाएगा, तेरह गुना सात इक्यानवे। हमारे बेस में दो जीरो है ना, तो यहाँ पे दो डिजिट मेरे पास है ही। अब 207 और 13 कितना हो जाएगा, तो 220। अब हमारा बेस 200 है तो 2 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा 440, बस हो गया 440 इक्यानवे मल्टीप्लाई होके आ गया। <clears throat> सब पहले जैसा ही <clears throat> है, अलग कुछ नहीं है। चलो एक और एग्जांपल देखते हैं। <clears throat> एक अगर ये मल्टीप्लाई करने को दे 315 और 307 को, तो क्या आप मल्टीप्लाई कर पाओगे? देखिए अगर 300 के नज़दीक का है तो बेस हमारा हो गया 300, 300 से 15 ज़्यादा और ये 300 से 7 ज़्यादा ज़्यादा 15 गुना सात करते हैं तो मिल गया 105। अब यहाँ पे देखें ना तो हमारे बेस में तो दो ही जीरो है, लेकिन यहाँ पे आ गया तीन डिजिट, होना चाहिए दो डिजिट। हम लोग क्या करते हैं सिर्फ दो ही डिजिट लेते हैं क्या, तो जीरो और पाँच। ये एक क्या होगा, ये ये हो जाएगा कैरी, मतलब मल्टीप्लाई करने का आखिरी में जाके क्या करेंगे तो प्लस वन कर देंगे, सबसे लास्ट में जाके प्लस वन कर देंगे, बस यही करना है। तो अब 315 और 7 कितना हो गया 322। हमारा बेस है 300, मतलब इसमें मल्टीप्लाई करना है 3 से, तो क्या मिल जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो 966। अब मल्टीप्लाई करने के बाद ये जो था ना हमारा एक, इसको कैरी में भेज देते हैं तो 900 हो गया सड़सठ, मल्टीप्लाई होके आ गया नौ सौ सड़सठ जीरो पाँच, बिल्कुल आसान हो गया। एक और हम लोग देख लेते हैं इसी पर, अगर ये करने को कहा जाए 417 को मल्टीप्लाई करना है किससे, तो 406 से। अब बिल्कुल आसानी से इसको कर पाओगे। तो <clears throat> ये मेरा बेस क्या है 400 के नज़दीक का है, तो बेस 400 हो गया, 400 से 17 ज़्यादा और ये 400 से 6 ज़्यादा, 17 गुना 6 कितना हो जाएगा 102। अब <clears throat> फिर से वही बात है, हमारे बेस में दो जीरो, मतलब यहाँ दो डिजिट होना चाहिए, है तीन डिजिट, तो सिर्फ लेते हैं जीरो और दो। अब बचा ये एक, ये एक क्या होगा ना, ये वाला जो एक है ये सबसे लास्ट में कैरी में आ जाएगा, सबसे आखिरी में जाके प्लस वन कर लेंगे। चलिए 417 और 6 कितना हो जाएगा, तो 423 हो गया। हमारा बेस 400 है तो इसमें मल्टीप्लाई करना है 4 से, चार या बारह का दो बाकी एक, चार गुना दो आठ एक नौ, और ये हो गया कितना, तो सोलह सौ बिरानवे और ये वाला जो कैरी वन है इसे हम लोग इसमें ऐड कर लेते हैं, तो कितना हो जाएगा सोलह सौ तिरानवे मल्टीप्लाई होके आ गया सोलह सौ तिरानवे जीरो दो। अब पाँच सौ के नज़दीक करें, छः सौ, सात सौ, आठ सौ, किसी के भी नज़दीक करें तो आप लोग इस पे काम कर सकते हैं। तो आप लोग इस पे प्रैक्टिस जरूर करें और इसी पे हम लोग अब <clears throat> next video में और इसी में और टाइप को देखेंगे। तो विशेष आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।